स्टूडेंट्स, आज हम चैप्टर नंबर सेकंड डिस्कस करेंगे nutrition in animals. First chapter में हमने पढ़ा था कि प्लांट्स अपनी न्यूट्रिशन कैसे लेते हैं और एनिमल्स जो हैं इनकी न्यूट्रिशन डिफरेंट कैसे होती है प्लांट से। एनिमल्स जिसमें ह्यूमन भी आ जाएँगे, ये प्लांट्स पे डिपेंड करते हैं या एनिमल्स पे डिपेंड करते हैं अपने फूड के लिए। एनिमल्स कौन से होंगे जो जो प्लांट पे डिपेंड करते होंगे अपने खाने के लिए। ये फिर फिगर्स हैं, इनमें से बताना है कि कौन सी चीज़ हर्बीवोर है, कार्निवोर है और ओमनीवोर है। हर्बीवोर मीन्स जो plant and plant products eat करते हैं, कार्निवोर्स जो सिर्फ मांस खाते हैं, फ्लैश खाते हैं ऑफ अदर एनिमल्स का, और ओमनीवोर्स जो जिनमें दोनों के करेक्टरिस्टिक हों, जो प्लांट भी खाएँ और मांस भी खाएँ, एनिमल्स को भी खाएँ, वो ओमनीवोर्स में आ जाएँगे। तो फर्स्ट देख सकते हो आप, फर्स्ट जो इमेज है ये डियर की है। ये ओमनीवोर होता है, ये दोनों चीज़ों को ही खा जाता है, प्लांट प्रोडक्ट भी और एनिमल्स का मांस भी खाएगा। ये ये सिर्फ प्लांट प्रोडक्ट खाएगी, हर्बीवोर होगी ये वाली, ठीक है। नेक्स्ट लियोपैड है, लियोपैड जो है ये कार्निवोर होता है, सिर्फ मांस खाता है। फिर रिनोकोर है, रिनोकोर भी हर्बीवोर है। Next is nutrition in animals. जो फूड होगा एनिमल्स की बॉडी में वो सिंपल सब्सटेंसेस में ब्रेक होगा, ठीक है। जैसे जो हम पहले चीज़ें खाएँगे उसमें काफ़ी कुछ मिक्स होगा, वो बाद में फिर सिंपल सिंपल अलग अलग चीज़ में कन्वर्ट होता जाता है। ये जो फिर फूड है इसको बॉडी यूज़ करती जाती है और उससे एनर्जी मिलती है। प्रोसेस जो है न्यूट्रिशन का, इसमें फाइव स्टेजेस हैं जो एनिमल्स में ये प्रोसेस होता है। फर्स्ट है ingestion. Ingestion simply intake of food, food का अंदर लेना बॉडी के, इसी को बोलेंगे इंजेशन। फिर डाइजेशन, डाइजेशन का नेम से ही पता लग रहा है कि फूड का ब्रेक डाउन होना सिंपल सब्सटेंसेस में, जैसे फैट अलग हो जाना, कार्बोहाइड्रेट अलग हो जाना, इसको बोलेंगे डाइजेशन। नेक्स्ट फिर एब्जॉर्प्शन, जो सोल्यूबल सब्सटेंस डाइजेशन के ड्यूरिंग प्रोड्यूस होंगे उसको अपटेक करना, उसको यूज़ करना, ठीक है, उसको लेना बॉडी में, उसको बोलेंगे एब्जॉर्प्शन, के एब्जॉर्ब कर लेना सिंपली बीच में से। नेक्स्ट इज असिमिलेशन. असिमिलेशन होगा ये जो सिंपल सब्सटेंस होंगे इनका यूज़ करना किसके अकॉर्डिंग है, जिसकी बॉडी को ज़रूरत हो। सिंपल सब्सटेंस से कम्प्लेक्स सब्सटेंस बनाने जिसकी बॉडी को ज़रूरत हो उसे बोलेंगे assimilation. Next is egestion. Egestion होगा वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर निकाल देना, जो अनडाइजेस्टेड फूड जो डाइजेस्ट ना हुआ उसको बाहर निकालने को इजेशन बोलेंगे। जो डिफरेंट ऑर्गेनिज्म हैं, वो डिफरेंट तरीके से फूड को इंजेक्शन करते हैं, मतलब अंदर लेते हैं। कुछ ऑर्गेनिज्म में फूड जो है ये अंदर जाता है आउटग्रोथ की हेल्प से, उनकी बॉडी के बाहर थोड़ी थोड़ी ग्रोथ हुई होती है, उसकी हेल्प से वो फूड को अंदर लेते हैं। जैसे हाइड्रा में उनके बॉडी पार्ट थोड़े से बाहर निकले होते हैं, वो फूड को अंदर लेने में हेल्प करते हैं। सिमिलरली जो पैरामीशियम के बाहर के पार्ट है उनको सिलिया बोलते हैं, ये हेल्प करते हैं फूड को अंदर लेने में। कुछ एनिमल्स जैसे इंसेक्ट्स और वॉर्म्स हो गए, उनमें माउथ पार्ट्स होते हैं ताकि वो फूड को अंदर ले सकें। जो फूड बर्ड का होगा वो मॉडिफाई हो जाएगा, माउथ जो होगा बर्ड का वो मॉडिफाई हो जाएगा, उससे चोंच बन जाएगी। जो वो चोंच होगी वो फूड को कैच करने में हेल्प करेगी और उसको बाद में ब्रेक करने में भी हेल्प करेगी। जो बर्ड्स होते हैं उनमें चोंच होती है, ठीक है, वो उसके अकॉर्डिंग होती है कि उन्होंने कौन सा फूड खाना है। जो स्नेक्स होते हैं वो स्वेलो कर लेते हैं, पूरे फूड को ही अंदर ले लेते हैं, उसको चबाते नहीं हैं। तो फर्स्टली हम amoeba के बारे में पढ़ेंगे कि amoeba में न्यूट्रिशन कैसे होती है। जो amoeba एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है ये। यह जनरली पॉन्ड्स में पाया जाता है और डिचेस में पाया जाता है। डिचेस होते हैं जैसे रास्ते पे ही पानी के कोई नाली वगैरह चल रही हो, इसको डिच बोल देते हैं। इसका जो फूड होगा वो माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स होंगे, मतलब छोटे छोटे ऑर्गेनिजम्स होंगे जो इन वाटर बॉडीज़ में पाए जाएंगे, जिनको सिर्फ माइक्रोस्कोप की हेल्प से हम देख पाएंगे। इसकी कोई वेरी स्ट्रक्चर्ड बॉडी नहीं होती, मतलब फिक्स कोई शेप नहीं होती इसकी। जैसे मर्जी आप amoeba की स्ट्रक्चर भी बनानी हो जैसे मर्जी बना सकते हो, इधर उधर टेढ़ा करके, कोई फिक्स शेप नहीं होती इसकी। फिर न्यूट्रिशन आ गई। जब भी amoeba फूड को सेंस करेगा, ये जैसे देख सकते हो आप पिक्चर में, जब इसको पता लगेगा कि इसके आसपास फूड है तो ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन बना लेगा। ये देख सकते हो इसकी एक प्रोजेक्शन बाहर आ गई है, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन बना देगा जो फूड को धीरे धीरे इनक्लोज करती जाएगी, अंदर लेती जाएगी और इसके बॉडी में तब एक फूड वैक्यूल बन जाएगा। ये आप देख सकते हो डायग्राम में, फूड वैक्यूल बन जाएगा और फूड यहीं पर डाइजेस्ट होगा। ये बाद में फिर जब फूड डाइजेशन के लिए कोई ना कोई डाइजेस्टिव जूस तो चाहिए होंगे, तो इसकी वो बॉडी डाइजेस्टिव जूसेस को रिलीज़ करेगी ताकि फूड डाइजेस्ट हो पाए। फिर फूड एब्जॉर्ब होगा और असिमिलेट होगा। ये सारे प्रोसेस पढ़ चुके हो आप। एब्जॉर्ब फूड वो करेगी इसकी बॉडी पहले, फिर उसको यूज़ करेगी और बाद में लास्ट पार्ट में जो अनडाइजेस्टेड फूड होगा वो बाहर फेंक दिया जाएगा इसकी बॉडी से। हाँ जी, next is nutrition in humans. अगर amoeba से कंपेयर करें तो पूरा जो प्रोसेस है न्यूट्रिशन का ह्यूमंस में, ये कम्प्लेक्स प्रोसेस है। कम्प्लेक्स मतलब सिंपल प्रोसेस नहीं है, ये टेढ़ा मेढ़ा प्रोसेस है एक, काफ़ी कम्बिनेशंस होते हैं इसमें, काफ़ी चीज़ों का बना हुआ प्रोसेस है ये।
फ़ूड जो है नंबर ऑफ़ ऑर्गन्स से पास होगा, जो और जो नंबर ऑफ़ ऑर्गन्स होंगे वो डाइजेस्टिव सिस्टम बनाएँगे। हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में एलिमेंट्री कैनल आ जाता है या जिसको डाइजेस्टिव ट्रैक बोल देते हैं। डाइजेस्टिव ट्रैक मतलब रास्ता जहाँ से फ़ूड डाइजेस्ट होगा। और कुछ ऑर्गन्स और होंगे डाइजेस्टिव सिस्टम में हमारे, जैसे gall bladder, pancreas and liver. जो डाइजेस्टिव ट्रैक होगा ये एक लॉन्ग ट्यूब होगी जो माउथ से लेके एनस तक जाएगी। फूड जो है ये डाइजेस्टिव जूसेस की हेल्प से एब्जॉर्ब होगा, डाइजेस्ट होगा। ये जो डाइजेस्टिव जूस है ये हमारे कई ग्लैंड्स जो होंगी डाइजेस्टिव सिस्टम की वो रिलीज करेंगी, जैसे salivary glands, liver and pancreas, ये डाइजेस्टिव जूस सेक्रेट करेंगे ताकि फूड डाइजेस्ट हो जाए। नेक्स्ट is ingestion. Food हम माउथ की हेल्प से इनटेक करते हैं, बाद में चबाते हैं इसको। हमारे डिफरेंट टाइप के टीथ होते हैं जो फूड को ब्रेक करते रहते हैं छोटे छोटे पीसीस में। नेक्स्ट टाइप्स ऑफ टीथ, चार टाइप्स के टीथ होते हैं हमारे, incisors, canines, premolars and molars. सबसे पहले इंसाइजर्स, इनको बाइटिंग टीथ भी कहा जाता है, मतलब जिसकी हेल्प से हम बाइट करते हैं फूड को। ये फ्लैट होते हैं और ब्लेड ब्लेड लाइक टीथ होते हैं, तीखे बिल्कुल होते हैं। इंसाइजर जो हैं ये फ्रंट टीथ होंगे और इनको इंसाइज का मतलब कट करते हैं ये फूड को, इसीलिए इनको इंसाइजर्स कहा जाता है। ये डायग्राम में देख सकते हो आप, ये सबसे जो हमारे फ्रंट के टीथ होते हैं ये इंसाइजर्स होते हैं। नेक्स्ट कैनाइंस, इनको टीयरिंग टीथ बोला जाता है। टीयरिंग टीथ मतलब जो चबाएँगे फूड को, ये इनके शार्प एजिस होंगे, ये भी तीखे होंगे और ये चबाने में हेल्प करेंगे। नेक्स्ट प्रीमोलर्स, जो प्रीमोलर्स होंगे ये थोड़े से चौड़े होंगे और ये चबाने में फूड को हेल्प करेंगे और उसको पीसने में भी हेल्प करेंगे। मोलर्स जो सबसे पीछे वाले टीथ होंगे ये मोलर्स होंगे और ये काफ़ी ज़्यादा चौड़े होंगे और फूड को ये भी चबाने में हेल्प करेंगे। ये डायग्राम में देख सकते हो आप, सबसे पहले इंसाइजर्स हैं, थोड़े से पीछे कैनाइंस हैं, फिर प्रीमोलर्स हैं और सबसे पीछे मोलर्स हैं। हमारे टू सेट्स आते हैं पूरे लाइफ टाइम में जो हमारे टीथ के होते हैं। First temporary teeth and next permanent teeth. Temporary set जो होता है ये ट्वेंटी टीथ का होता है, जिनको मिल्क टीथ भी बोला जाता है। अराउंड सिक्स की एज के बाद ये जो दांत हैं ये अपने आप ही फॉल ऑफ होना शुरू हो जाते हैं, टूटने शुरू हो जाते हैं और इसके बाद परमानेंट टीथ आ जाते हैं। परमानेंट टीथ के सेट में थर्टी टू टीथ होते हैं, six in each sixteen each जबड़े में होते हैं। ऊपर वाले भी जबड़े में सिक्सटीन, नीचे वाले में भी सिक्सटीन, जिसमें से फोर इंसाइजर्स होंगे, टू कैनाइंस होंगे, फोर प्रीमोलर्स होंगे और सिक्स मोलर्स होंगे दोनों जास में। ऊपर के जा में भी सेम होंगे, नीचे के जा में भी सेम होंगे इतने ही।